आप लोग एक कमाल की बात बताता हूं, मेरी फैमिली में जो मैक्सिमम मेंबर है ना वो यही चाहते हैं यार उनको सैमसंग का फोन मिल जाए। सैमसंग वाले चाहे ज्यादा पैसा लें कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जो सैमसंग में विश्वास है ना वो काफी अटूट है। और यार बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो केवल और केवल सैमसंग का ही फोन लेना चाहते हैं। नोकिया का आज की डेट में जो हाल है ना, भगवान ना करे वैसा हाल सैमसंग का कभी हो, क्योंकि यार नोकिया पता नहीं कहां खो चुका है। लेकिन आज हम जिस फोन के बारे में बात करने वाले हैं ना, ये है सैमसंग का गैलेक्सी M51। सैमसंग का गैलेक्सी M31s काफी अच्छा वाला फोन है। साढ़े उन्नीस हजार रुपए में आपको कैमरा अच्छा मिल जाता है, डिस्प्ले अच्छी मिल जाती है, बैटरी अच्छी मिल जाती है। यहां पर जो दाग है ना वो है प्रोसेसर। सैमसंग बहुत दिनों से पकड़ के चल रहा है एक्सिनॉस के 9611 को, लेकिन अब मौका आ चुका है, अब टाइम आ चुका है। क्या पता आपको सैमसंग के गैलेक्सी M51 में जो चीजें मिल जाए वो आपको पसंद आ जाए। कौन कौन सी चीजें मिल सकती हैं, क्या क्या लीक्स आए हैं, क्या प्राइस हो सकता है, कब ये फोन इंडिया में दस्तक देगा, आज हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं, आप कुछ भी काम करें आपको चाहिए अच्छी वाली बैटरी, क्योंकि ज्यादा देर तक बैटरी चलेगी तो आपको भी अच्छा लगेगा और आप अपने फोन से ज्यादा देर तक चिपके रह सकते हैं, क्योंकि यार आज की डेट में किसी के पास टाइम बचा नहीं है। तो सैमसंग के गैलेक्सी M51 में जो आपको बैटरी मिलने वाली है ये है सात हजार एम एच की। उसके साथ साथ आपको टाइप सी पोर्ट भी मिल जाएगा और यहां पर जो आपको चार्जर मिलने वाला है ये है 25 वॉट का। मेरे हिसाब से ये 99.9% श्योर है आपको बड़ी सी बैटरी मिलने वाली है। रिवर्स चार्जिंग का भी सपोर्ट हो जाएगा। बैटरी के हिसाब से सैमसंग का गैलेक्सी M51 हर एक कंपनी को टक्कर देने वाला है। यहां पर आपको डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड का भी ऑप्शन मिल जाएगा। उसके साथ साथ दो 4G वाले सिम कार्ड भी आप डाल सकते हैं। आज की डेट में सभी के पास यार, ज्यादातर लोगों के पास दो सिम कार्ड होते हैं, कोई जियो चला रहा है, कोई एयरटेल चला रहा है। मेरे पास तो भैया जियो भी है और साथ में एयरटेल है, क्योंकि कहीं कहीं जियो नहीं काम करता, एयरटेल काम करता है, कहीं कहीं एयरटेल काम करता है तो भैया जियो काम नहीं करता है। यदि हम बात करते हैं कैमरे की, तो यार यहां पर आपको वही कैमरा मिलने वाला है जो आपको पहले सैमसंग के गैलेक्सी M31s पे मिला है। ये भी यार मैं कंफर्म कह सकता हूं 32 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा मिल जाएगा। उसके साथ साथ जो रियर कैमरा होने वाला है यह है चौसठ मेगापिक्सल का। यहां पर आपको सारे के सारे मोड देखने को मिल जाएंगे। स्लो मोशन वाला वीडियो आप बना सकते हैं, टाइम लैप्स वाला वीडियो आप बना सकते हैं, नाइट पे आपको जो फोटो देखने को मिलेगी ये भी बड़ी अच्छी मिलने वाली है। मतलब कैमरे में भी आज की डेट में सैमसंग बहुत अच्छा ध्यान दे रहा है। लेकिन सैमसंग की जो डिस्प्ले है ना, बहुत सारी कंपनी अपने फोन में यूज कर रही है। तो भैया सैमसंग में सबसे अच्छी चीज जो मुझे लगती है ना, सैमसंग हर एक प्राइस ब्रैकेट में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देता है। तो सैमसंग के गैलेक्सी M51 में भी आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगी।
ये भी सैमसंग की खुद की होगी, चाहे भले यहां पर आपको रिफ्रेश रेट ज्यादा ना मिले, लेकिन यार जो डिस्प्ले की क्वालिटी होगी और उसके साथ साथ यहां पर आपको गोरिल्ला ग्लास की भी प्रोटेक्शन मिल जाएगी। डिस्प्ले में आप सैमसंग के गैलेक्सी M51 से बिल्कुल भी निराश नहीं होने वाले हैं। आगे की तरफ वही आपको जो पंच होल है वो मिल जाएगा। यहां पर आपको डिस्प्ले अच्छा मिल गया, डिजाइन अच्छा मिल गया, बैटरी अच्छी मिल गई, लेकिन कौन सा प्रोसेसर होने वाला है? लीक्स ये कह रहे हैं यार इस बार जो आपको प्रोसेसर मिलने वाला है ये है स्नैपड्रैगन का 730। ये जो प्रोसेसर है ना ये पहले सैमसंग ने यूज किया है, लेकिन यार जो फोन में यूज किया है उसका प्राइस ज्यादा है। और ये जो फोन होगा ना ये पूरा का पूरा फोकस में होने वाला है ऑनलाइन, मतलब यार इनका जो पैसे हैं वो थोड़े से बच सकते हैं। यहां पर आपको प्रोसेसर स्नैपड्रैगन का पक्का मिलेगा और कहीं स्नैपड्रैगन का 730 मिल गया तो ये जो फोन होगा ना ये पोको के X2 को भी काफी अच्छी वाली टक्कर देगा, साथ में realme का जो 7 Pro आने वाला है इसको भी काफी अच्छी वाली टक्कर देगा। चाहे जितने पुराने वाले फोन हो xiaomi को, सबको ये हिला सकता है, क्योंकि यार जो सैमसंग की ब्रांडिंग है, जो सैमसंग में विश्वास है, ये काफी ज्यादा है। बस थोड़ा सा कम प्राइस में आना चाहिए। यदि आप ये सोच रहे हैं इस फोन का क्या प्राइस हो सकता है, चलिए थोड़ा सा रुकिए, मैं आपको बताऊंगा। यहां पर आपको जो ओएस मिलने वाला है वो वन यूआई मिल जाएगा, उसके साथ साथ आपको नॉक्स सिक्योरिटी का भी ऑप्शन मिल जाएगा। यहां पर आपको चीजें काफी अच्छी मिल जाएगी, लेकिन फोन का क्या प्राइस होगा ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। और यार मुझे ऐसा लग रहा है इस फोन का जो प्राइस होगा ना ये होगा बीस हजार से लेकर पच्चीस हजार के बीच, और कहीं इस फोन का प्राइस बीस हजार इक्कीस हजार हुआ ना तब तो भैया ये हर एक कंपनी को हिला सकता है, क्योंकि सैमसंग की जो ब्रांडिंग है ये अपने में ही खास है। और साथ में जब भी आप फोन लेते हैं ना तो सर्विस भी मैटर करती है कि भैया कैसी सर्विस है, कितने सर्विस सेंटर है। और यार मेरे हिसाब से सैमसंग की जो सर्विस है ये भी दूसरी कंपनी से यदि आप कंपेयर करते हैं ना तो काफी अच्छी है। मतलब सैमसंग की गैलेक्सी M51 में आपको जो चीजें मिलने वाली है वो काफी अच्छी होने वाली है। बस यार सैमसंग को प्राइस में ध्यान देना चाहिए। और ये जो फोन है ना ये अगले महीने आपको पक्का इंडिया में देखने को मिल जाएगा। अब मैं आपके क्वेश्चन के आंसर दे देता हूं। हर एक वीडियो में आप मुझसे क्वेश्चन पूछते हैं तो भैया जो नेक्स्ट वीडियो होता है उसी में मैं आपके क्वेश्चन के आंसर देता हूं। और यार बहुत सारे क्वेश्चन मैं उठाता हूं ट्विटर से, तो कृपया करके मेरा जो ट्विटर पेज है इसे पक्का फॉलो कर लीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है राहुल देव का, भाई vivo का Z3 series कब तक आएगा? मेरे हिसाब से इसके बारे में कोई भी अपडेट नहीं है और आप भूल ही जाओ, क्योंकि यार आज की डेट में जो vivo है ना ये सारा का सारा जो फोकस अपना दिखा रहा है ना ये ऑफलाइन दिखा रहा है, ऑनलाइन कोई काम नहीं कर रहा। तो vivo का जो Z वाली सीरीज है ना पता नहीं बंद हो गई है, आगे कोई फोन आएगा कि नहीं आएगा ये तो अभी कुछ भी नहीं कह सकते, लेकिन फिलहाल अभी कुछ भी कहा नहीं जा सकता है। अगला क्वेश्चन है किलर बॉय का, पोको X2 या realme का 7 Pro। मेरे भाई पहले realme के 7 Pro को लॉन्च तो होने दो, अगले महीने पक्का ये फोन इंडिया में लॉन्च हो रहा है। Realme 7 भी आएगा, realme का 7 Pro भी आएगा और साथ में क्या पता और भी कोई सस्ता वाला फोन आ जाए, तब हम कंपेयर करेंगे पोको के X2 से। और मेरे पास realme का 7 Pro आने वाला है, तो भैया थोड़ा सा आप इंतजार करिए, आपको हर एक चीज विधिवत तरीके से पता चल जाएगा। अगला क्वेश्चन है रिशन सिंह का, oneplus nord Lite कितने रुपए में आएगा? कहा यह जा रहा है इस फोन का जो प्राइस हो सकता है ये होगा पंद्रह हजार से लेकर बीस हजार के बीच, और कहीं सत्रह अट्ठारह हजार रुपए में जो वन प्लस का नॉर्ड लाइट लॉन्च हो गया ना तो बड़ा अच्छा होगा। और ये फोन सबसे सस्ता वाला फाइव जी फोन हो सकता है, ऐसे लीक्स कह रहे हैं। चलिए यार बीस हजार में भी ये फोन लॉन्च होता है ना तो मुझे दुख नहीं होगा यदि चीजें अच्छी मिल जाए। और चीजें अच्छी मिलेगी कि नहीं मिलेगी ये तो आगे आने वाला टाइम ही बताएगा। और सबसे आखिरी में जो क्वेश्चन है ये है मनोज भाई का, realme का 8 Pro इस साल आएगा कि नहीं आएगा? भाई इसके बारे में मैं अभी कुछ नहीं कह सकता हूं, क्या पता साल के आखिरी तक आपको realme का 8 Pro देखने को मिल जाए, लेकिन बहुत कम चांस है, अभी तो कोई भी लीक्स नहीं आए हैं और आप Realme 8 Pro की बात कर रहे हैं, तो आप थोड़ा सा इंतजार करिए। Realme की जो ट्रेन है वो बढ़ती चली जा रही है, बहुत सारे लाइन से फोन लगे हुए हैं, जितने फोन आएंगे ना सबके बारे में आपको इसी चैनल पे पता चल जाएगा। तो कृपया करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको जस्ट बगल में एक बेल बटन मिलेगी, इसे आप दबा देंगे ना तो आपको हर एक वीडियो सबसे पहले मिल जाएगा। बटन को दबाना बहुत ज्यादा जरूरी है। और आप मेरे काम से ना थोड़ा सा सहमत हैं और आपको मैं अच्छा लगता हूं, अच्छे वीडियो बनाता हूं, तो भैया इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आपका मन करे तभी लाइक करिएगा। और बस जाते जाते यही कहूंगा, खुश रहिए, बिंदास रहिए, अपने दिमाग को शांत रखिए और हरदम हंसते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।